मद्य पर्देश के रायसें जीले की मंडिदीप में शीतल समुह के करमचारी पर लाखों रुपए का गबन करने का आरोब लगा है दरसल शीतल समुह मंडिदीप में बिजली और मैंटेनस की वसूली करने वाले करमचारी फहद बिन रायस पर लाखों रुपए की हेरा फेरी क पर गबन करने का आरोब लगा है शीतल समुह के संचालक मनोस प्रधान का कहना है कि फहद नाम का व्यक्ति हमारे पास काम करता था वह कंपनी से लगबग 18 लाख रुपयों की हेरा फेरी कर परार हो गया है जिसकी हमने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है वहीं उपए के गबन कराने का एक मामला सामने आया है उसके बाद पूरे मामले की जाज पर ताल की जा रही है बोपाल से समध आता अमर वर्मा की रिपोर्ट स्री प्रवागर कर्श्टेक्शन कंपनी के लगवक दस प्रोजेक्ट मंडी रीप में हैं हमारी कंपनी में बिगत पांच चे बर से फाद बिन रहीस नाम का एक करमचारी था जो कि उत्तर पिल्देश का रहने वाला अलीगर का वो देड़ साल से बिजली की और मेंटिनेंस के इसकी रिकवरी करता था उसमें उसने लगवक एठारालाग अगा स्टी अजार का घबला किया है जिसकी सिकायत हमने मंडी दी थाने में कर दीए और यह घपला उसने पबिल्द से जो पैसे बस लिए जाते थी विजली के और मेंटिनेंस के उसके हिसाब किताब में किया ह जिसके परियाद तो सबूत हमने पुलिस को उपलग करा दिये हैं पुलिस उसमें कारवाई कर रही है और वो कर्मचारी हमारा जिस दिन से घपला खुला है कुछ दिन से फरार है हम सासन से और प्रसासन से मांग करते हैं कि हमें नयाय दिलाने का कश्ट करें सीतल सिटी जो गुरूफ है उसके मैनेजर है पंकज यादाओ उनके दौरे एक शिकायत प्रस्तत की गई है कि उनके यहां काम करने वाला व्यक्ति फाहद नाम का जो मेंटेनेंस में रासी का कलेक्शन करता था और वो रासी का पूरा हिसाब नहीं दिया है और वो उसमें लग परांथ उसमें वैदाने कारवाई की जाई है अभी उसकी जानकारी नहीं हो पाई के वो कहां पर है और सभी प्रकार के उसके प्रयास किये जा रहे है जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और जे बीडी बैंक्वेट्स पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद